जैसे ही आप साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपकी जो एडमिट कार्ड है वो आपको शो किया जाएगा। एनवीएस यानी कि नवोदय विद्यालय समिति की एडमिट कार्ड जो है वो अपडेट हो चुकी है। यदि आपने इसमें फॉर्म अप्लाई किया है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिए। यहाँ पे बताएंगे एडमिट कार्ड आप कैसे चेक करेंगे। एग्जाम सिटी चेक करने का वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, यदि आप वो वीडियो देखना चाहेंगे तो हमारे चैनल पर आप विजिट करके वीडियो वॉच कर सकते हैं। वैसे इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। बहुत से लोगों का ये समस्या है कि रजिस्ट्रेशन नंबर हमारे पास नहीं है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे फॉरगेट करेंगे यानी कि दोबारा से कैसे प्राप्त करेंगे, इस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। जिनको भी ये समस्या है वो भी वीडियो देख सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे जस्ट मैंने वो भी लिंक आपको प्रोवाइड किया है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए ये प्रोसेस आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, चाहे आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से कर सकते हैं। इस वेबसाइट पे विजिट करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल में जाना है, को यहाँ पे टाइप करना है होम NVS रिक्रूटमेंट और उसके बाद इंटर करना है। तो आप लिख के इंटर करेंगे, सबसे फर्स्ट ऑप्शन की जो लिंक है वो शो हो जाएगी। आपको जस्ट इसी पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एनवीएस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी, जहां से आप अपने एग्जाम सिटी और अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और अपने एडमिट कार्ड को आप चेक कर सकते हैं। अब देखिए, आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि ये जो समस्या है रजिस्ट्रेशन नंबर फॉरगेट करने का या एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का, प्लीज आप इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा उनके पास, ताकि उनका भी समस्या दूर हो जाए। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए इस पेज पर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड एडमिट कार्ड का, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एडमिट कार्ड की जो लिंक है वो शो हो जाएगी। सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट के रजिस्ट्रेशन नंबर लिखने हैं। इसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे, कैलेंडर शो होगा, इसमें अपने डेट ऑफ बर्थ को आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड मिल जाएगा, आपको इस बॉक्स में लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे अपने डिटेल्स को लिखने के बाद, कैप्चा कोड लिखने के बाद आपको यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन इन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपकी जो एडमिट कार्ड है वो आपको शो किया जाएगा। यहाँ पे आपको नवोदय विद्यालय समिति की ऑप्शन मिल जाएगी, recruitment 2022 admit card. Admit card download करने के लिए आपको आपके मेल आईडी पर इनके द्वारा मैसेज भी सेंड किया जाएगा। किस डेट में आपका admit card full complete download होगा वो भी डेट आपको मेंशन किया रहेगा। यहाँ पे पिन नंबर मिल जाएगा, registration number, date of birth आपके डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखाए जाएंगे। नीचे करना है एग्जामिनेशन की डिटेल्स के लिए, किसके लिए पोस्ट अप्लाई किया है वो आपको दिखाया जाएगा। यहाँ पे आपका रोल नंबर आपको मिल जाएगा। ये दो शिफ्ट की आपकी एग्जाम है, दोनों की जो एड्रेस है यहाँ पे आपको दिखाया जाएगा। इसी पते पे आपको एग्जाम देने जाना है। एग्जामिनेशन सेंटर कोड है, यहाँ पे नंबर आपको मिल जाएगा। एग्जाम की जो डेट है 29 नवंबर 2022 है। एग्जाम जो स्टार्ट होगा 3 बजे से 6 बजे तक चलेगा। 2 बजे रिपोर्टिंग टाइम है, 2:45 से गेट क्लोज जाएगा। इसके बाद सेकेंड एग्जाम होगा, 30 को ये एग्जाम रहेगा जो कि 9 बजे से स्टार्ट रहेगा और 12 बजे तक चलेगा। 7:30 बजे रिपोर्टिंग टाइम है, 8:45 पे गेट क्लोज जाएगा। इसी प्रकार से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपकी डिटेल्स आपको मिल जाएगी।
आपको नीचे इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा जिसे पढ़ना बहुत ही जरूरी है। सभी डिटेल्स को चेक करना है क्योंकि एग्जाम में ये सारे वेरिफिकेशन किए जाएंगे, जैसे नाम, डेट ऑफ बर्थ हो गया, कैटेगरी, जेंडर। इसके बाद एग्जाम में शामिल होने के लिए आपको अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना पड़ेगा। 30 मिनट से पहले आपको एग्जामिनेशन सेंटर एड्रेस पे पहुंच जानी है। इसके बाद एक फोटो प्रूफ लेकर जाना है। पैन कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया या ड्राइविंग लाइसेंस हो गया। बॉल पेन लेकर जानी है, ब्लू या ब्लैक। इसके बाद फेस मास्क लगानी है और एक वाटर बॉटल लेकर जाना है। इसमें आपको सेल्फ डिक्लेरेशन कोविड नाइन्टीन की जो फॉर्म है वो फिलअप करना पड़ेगा। नीचे आप करेंगे ये कोविड नाइन्टीन की जो फॉर्म है इसको आपको फिलअप करके एग्जाम में शामिल होने से पहले ये फॉर्म को आपको सबमिट करना पड़ेगा, देना पड़ेगा वहाँ पे। यहाँ पे कैंडिडेट का नाम रहेगा, यानी कि आपका नाम रहेगा। इसके बाद यहाँ पे रोल नंबर रहेगा, यहाँ पे डेट ऑफ एग्जाम रहेगा, यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा और इसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट का सिग्नेचर रहेगा। इस एडमिट कार्ड को प्रिंट करने के लिए या डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करके चाहे तो आप इसे सेव कर सकते हैं, चाहे आप इसे प्रिंट आउट कर सकते हैं। ओके गाइस, तो इस प्रकार से आप नवोदय विद्यालय समिति की एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने आपको यहाँ पे लाइव प्रोसेस दिखा दिया कि कैसे अपने एडमिट कार्ड को आप चेक करेंगे। ये वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।